हलो गाईज, मनोज राटोर मैथ क्लासिज में आपका स्वागत है डेस्टिंट आज के लेक्चर में हम क्लास एट से एक्सरसाइज 14.3 को डिसकर्स करें तो देखते हैं एक्सरसाइज 14.1 का फेस्ट क्यूशन, फाइट दा एडिया ओफ ए रेगूलर पेंटागोन इन विच एच साइड इस फाइफ सेंटिमेटर एड अपोदम इस शिक्स सेंटिमेटर बेक्टिंट आपको क्यूशन में एक रेगूलर पेंटागोन दे रहा है तो पहले हम उसकी सेफ बनाते हैं मालो इस्टिंट यह हमारे पास एक रेगूलर पेंटागोन है ओके यह इसका अपोदम है ओके अपोदम का मीनिंग होगे इस्टिंट इसकी हाइट और इसकी साइड इतनी है फाइफ सेंटिमेटर तो यह इसकी साइड है इस साइड फाइफ सेंटिमेटर है ओके और यह इसका अपोदम है 6 cm अब इस्टेट यह एक regular pentagon है तो इसका area हमें पहले से पता है We know that area of regular polygon is equal to 1 by 2 S into A into N where S is equal to side comma A is equal to upon and N is equal to number of sides clear अग हम इनकी value substitute करते है so therefore area of regular pentagon is equal to 1 by 2 S side 5 cm into A अपोदम कितना है 6 cm into N number of side pentagon है तो 5 side है हो इसमें तो 5 यह आपका cancel 3 times 5 3 जाब 15 into 5 तो यह आपके पास आजएगा 75 cm स्टीमिटर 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 तो यह आपका क्युसन number first complete clear क्लिर स्टैंट या अश्टैंट सेकिंड क्यूसन देखते हैं Can you find the number of side in polygon if measure of each side is 7 cm, its aphodom is 4 cm and the area of polygon is 112 cm2. The question, आपको क्यूशन में each side 7 cm बोला है? That means, यह एक regular polygon है. So, आपको क्यूशन में क्या given है? It is given that area of polygon, area of polygon is equal to 112 cm2. और अपको कितना है? That is, a is equal to 4 cm and each side is equal to 7 cm. और हम चाते हैं कि एक regular polygon का area क्या होता है? Since, area of regular polygon is equal to 1 by 2 s into a into m. Okay, तो regular polygon का area कितना है? 112 is equal to 1 by 2 s, each side 7, तो s की जगा 7, a upon 4, और n हमें find out कर रहे हैं. तो 2 से ये 2 time cancel, और ये हो गया 7 to 14, और 14 से ये 8 time cancel, so n के equal में आगया 8, तो number of side कितने है? 8 है, तो ये आपको क्यूशन number second complete. क्या सिस्टेट, थाड़ क्यूशन देखते हैं, थाड़ क्यूशन में आपको ये pentagon given है, और इस pentagon का area find out करना है, और इसके side भी क्यूशन में given है, तो PU जो side है, यानि कि ये side, वो 8 cm है, औके, and PV 12 cm, तो 8 cm तो पहले से ही है, 4 और एड़ कुर में तो PV 12 मिलेगी, PW 18, तो 8 प्लस 4 12, और ये 6 18, PS 24, तो 18 तो यहां तब हो गया, ये 6 हो गया, QU आपको दे रखा है, 6 cm, and RW 8 cm, और VT आपको दे रखी है, 10 cm, अब हमें इसका area निकाल रहा है, so area of, area of pentagon, is equal to, area of triangle PUQ, area of triangle PUQ, प्लस, यह आपका ट्रिबीजियम है, area of trapezium QRWU, प्लस, area of triangle RWS, प्लस, यह बड़े वाला ट्रिबीजियम लेते हैं, area of triangle PST, ओके शुट, अब इनका area find out करते हैं, तो area of triangle PUQ कितना है, 1 by 2, base, is equal to, 1 by 2, base कितना है, 8 and height 6, प्लस, area of parallel, प्लस, प्लस, यह बड़े वाला ट्रिबीजियम, 4, प्लस 6, 10 हो जाएगी इसकी height, into sum of parallel side, यह दोनु parallel side है, तो 8 प्लस 6, 14, प्लस, area of triangle RWS, 1 by 2, base into height, that is 6 into 8, प्लस, इस triangle का area, 1 by 2, base, total PS, PS हमारी पास है, 24, और height है, UVT, 10 cm, ओके शिट, अब यह cancel हो जाएगा, 8, 2 से, 4 times, 6, 4, जा, 24, प्लस, यह आपका 5 times, तो यह बजाएगा, 14 into 5, 70, प्लस, यह cancel, 4 times, again 24, प्लस, यह आपका 12 times, 12 into 10, आपका 120, ओके शिट, तीनों को add करेंगे, तो हमारे पास आएगा, 238 cm2, तो यह इसका area होगा, इस्टेंट, यह इस्टेंट, next question number 4 देखते हैं, question number 4 में आपको यह एक octagon दे रखखा है, जिसकी each side 7 cm है, okay question, और AL perpendicular on XC, and XC हैं, वो आपकी 15 cm है, तो उस case में आपको इस octagon का area find out करना है, understood, अब एक शिट, इसके top में जो trapezium दिख रहा है, ओके, और इसके नीचे जो आपको trapezium दिख रहा है, दो मुका area same होगा, ओके, शिट, और बीच में जो इसकी figure है, वो एक erect angle है, क्योंकि यह side 7 है, तो यह भी आपकी 7, यह 15 है, student, तो यह भी आपकी 15 होगी, ओके, तो चलो, अब हम इसका area find out करते हैं, so area of octagon, a, b, c, d, e, f, g, x, is equal to area of tripegium, a, b, c, h, और इसको मैं 2 से multiply कर देता हूँ, ताकि नीचे वाला हमीं मिल जाए, plus area of rect angle, rect angle, h, c, d, z, okay, अब area of tripegium क्या होता है, student, 1 by 2, height, height क्या है, 5, ओके, तो इसके multiply measurement, और into में sum of parallel side, 15 plus 7, plus area of rect angle, l into b, l कितने है, 15 into b है, safe, 2 से 2 आपका cancel, यह हो गया, आपका 22, 22 into 5, plus यह आपका हो गया, 105, और यह बन जाएगा, आपका 110, plus 105, that is, इनको add करेंगे, तो 215 cm, square, इसका area आज़ेगा, understood, student, yes, student, next question number 5, देखते है, question number 5 में, आपको यह figure दे रखी है, और इस figure का area find out करते है, so, area of, given figure, is legal, top में क्या रहा है, rect angle, area of, rect angle, s, t, u, r, plus, area of, parallelogram, r, u, v, q, यह parallelogram है, area of, parallelogram, r, u, v, q, plus, देखते हैं, यह आपके सामने, tripegium है, area of, tripegium, q, v, w, p, simple, so, area of rectangle, l into b, that is, 18 into 6, plus, area of parallelogram, based into height, तो यह 18 है, तो यह भी आपकी 18, यह भी 18, ओके, तो based हमारे पास 18 है, height हमारे पास 9 है, तो 8 into 9, that is based into height, plus, area of, tripegium, 1 by 2, अब इस पे height, height है हमारे पास 9, ओके, into, sum of parallel size, 36 plus 18, 36 plus 18, ओके स्टेट, तो यह हमारे पास क्याएगा, 18, 6 जा, आपका आजाएगा, 108, plus 89 जा, 162, और यह आपका बन जाएगा, 44, 44 टू से cancel हो जाएगा, 22 into 9, sorry, 24, नहीं, sorry, 54, तो 54 का बन जाएगा, 27, अब इसको हम multiply करते हैं, 108, plus 162, इसको multiply करेंगे, तो हमारे पास आजाएगा, 243, अब हम तीनों को add करेंगे, 3, 2, 5, 8, 3, और 1, 5, unit square, और question, तो यह इस figure का area होगी रहा, 신की, रहुमरा, करेंगे, भी कि रोपनरी का करेंदीений, थेपिया के पासे लेका का किरैंगे, किरा जाएगाभाँ तो यह कराyinगे, जाएगा एthose लेका का का हूँमरे,